जय हिंद, welcome to Vijaypath Education Palampur. एक बार आप सभी का HRTC ऑनलाइन बैच में हार्दिक स्वागत है। आज एक बार फिर से हम आपके साथ ऑनलाइन क्लास में जुड़ चुके हैं। इस क्लास में हम मोटर वाहन से रिलेटेड सड़क सुरक्षा संकेत जानकारी और ड्राइविंग से रिलेटेड जितने भी सुझाव या फिर नियम रहेंगे उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। सो क्लास आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारा HRTC का ऑनलाइन पेड बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके लिए आप W W dot Vijaypath education dot com के ऊपर या फिर प्ले स्टोर से Vijaypath government exam preparation app download कर सकते हैं, जिसमें से हमने सिर्फ दो सौ रुपये में HRTC कंडक्टर का ऑनलाइन बैच रखा है, जिसमें आपको लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लासेस आपको मिलेंगी। साथ में HRTC कंडक्टर एग्ज़ाम के ऑनलाइन नोट्स भी आपको वहां पर प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो बिल्कुल नॉमिनल सा प्राइस हमने रखा है ताकि हर बच्चे जो हैं उस बैच को ज्वाइन कर सकें। सो स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास।
तो फर्स्ट क्वेश्चन है आज की इस क्लास का। देखिए, पहले क्वेश्चन में आप हमें पूछा गया है लर्निंग लाइसेंस की वैधता कब तक होती है? छः महीने, जब तक ड्राइविंग लाइसेंस प्राप्त ना हो जाए, पैंतालीस दिन या फिर हमेशा के लिए। तो नहीं, लर्निंग लाइसेंस जो है आपको सिर्फ और सिर्फ छः महीने के लिए ही दिया जाता है। ऑप्शन ए जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब एक अंधा व्यक्ति सफ़ेद छड़ी पकड़े हुए सड़क को पार करता है तो हमें क्या करना चाहिए? यदि हम वाहन में बैठे हैं और एक अंधा व्यक्ति जो है वो सड़क को पार कर रहा है, उसके हाथ में सफ़ेद छड़ी है, तो हमें क्या करना चाहिए? हॉर्न बजाना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। सेकंड बोला है, वाहन का चालक वाहन को रोकने के लिए यातायात संकेत के रूप में सफ़ेद छड़ी को यातायात संकेत समझ लेगा। वाहन धीमा करके सावधानी बरतनी चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए, बिना किसी सावधानी के तेज़ी से आगे बढ़ना चाहिए। तो देखिए, ज़्यादातर जो है ऑप्शन ए और ऑप्शन डी को जो है हम फॉलो करते हैं। एक्चुअल में ये आंसर तो नहीं है, लेकिन अगर हमारे गाड़ी के आगे कोई अगर ऐसा आ जाता है तो हम जल्दबाजी में क्या करते हैं, उनको बिना देखे जो है वो उनसे साइड से जो है वो आगे निकल जाते हैं। लेकिन हमें ध्यान में रखना है, अपनी गाड़ी की स्पीड को क्या करना है, धीरा कर, धीरे करना है और उस सफ़ेद छड़ी को हमने क्या समझना है, यातायात संकेत के रूप में समझना है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें एक गाड़ी का चित्र दिया गया है और इस व्यक्ति ने ब्रेक लगाई है, क्योंकि अगर आप थोड़ा इसको देखेंगे तो ये जो ब्रेक जब इसने लगाई है तो रेड लाइट जो है वो ब्लिंक कर गई है और अपना एक हाथ, राइट हैंड जो है इसने ऊपर की तरफ जो है उठाया है। तो इसका मतलब क्या है? वाहन को रोकने का इरादा, सीधा जाने का इरादा, दाईं ओर मुड़ने का इरादा, वाहन पीछे जाने का इरादा। तो क्या इसका राइट आंसर रहेगा? इसका मतलब है वाहन को रोकने का इरादा। देखिए रेड लाइट इसने जलाई है तो डायरेक्ट पता चल रहा है कि इसने ब्रेक लगाई है और इसका मतलब है कि ये वाहन को रोकने का जो है इशारा कर रहा है कि इससे पीछे वाले वाहन जो हैं वो अपनी स्पीड को कृपया कम कर दें, क्योंकि मुझे क्या है रुकना है। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट वन देखिए, यदि आप एक लंबी ढलान पर हैं, अपने वाहन को, वाहन की गति को नियंत्रित करने के लिए आपको क्या करना चाहिए? यदि आपके सामने एक ढलान है यानी कि गहराई की तरफ जो है वो गाड़ी जा रही है तो आपको क्या करना चाहिए? देखिए ऑप्शन ए में बोला गया इंजन बंद करें, तो नहीं, इंजन अगर बंद करेंगे तो आपकी ब्रेक जो है वो जाम हो जाएगी, क्योंकि जितनी भी एडवांस गाड़ियां हैं उसमें आपकी स्टीयरिंग और ब्रेक तभी वर्क करता जब आपका इंजन ऑन होगा। हाँ, तटस्थ चुने और ब्रेक लगाना जारी रखें, कम गियर में बदलें या फिर उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है कम गियर में बदलें। हाँ, आपको ब्रेक तो लगाना ज़रूरी है, लेकिन आपको गियर क्या करना है, डाउन करना है। जैसे अगर चढ़ाई, चढ़ाई है तो आप फर्स्ट गियर के या सेकंड में चढ़ाते हैं, लेकिन अगर ढलान है तो अगर आप चौथे गियर हैं, चौथे से आप तीसरे में आइए, क्योंकि ब्रेक लगाने में आसानी होगी। चौथे में उतनी पावरफुल ब्रेक आपकी ढलान पर नहीं लगेगी अगर आप as compare to first gear की अगर बात में देखें, क्योंकि आपकी ब्रेक तो आपकी गाड़ी को रोकने का काम कर रही है, साथ में आपका जो आ, गियर है वो भी आपको क्या कर रहा है, जब आप गियर को डाउन करेंगे तो वो भी गाड़ी को रोकने का काम करेगा। इसका मतलब ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट वन, सार्वजनिक सेवा वाहन चलाते समय धूम्रपान। सार्वजनिक सेवा वाहन जैसे कि HRTC की अगर आप बस को चला रहे हैं तो आपको उस समय धूम्रपान क्या करना चाहिए? केवल दंड को आकर्षित कर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस के निलंबन को आकर्षित करता है, उपरोक्त सभी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है आपका लाइसेंस जो है वो आपका कैंसिल हो सकता है। ऑप्शन ए भी सही है, आपको दंड मिल सकता है, लेकिन एक वर्ड इसमें लिखा गया है केवल, केवल दंड को आकर्षित करता है, तो नहीं, सिर्फ आपको दंड नहीं होगा, आपको दंड के साथ साथ आपका लाइसेंस जो है वो भी आपका कैंसिल हो सकता है। सो ऑप्शन बी जो है वो ही इसका राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन, पैदल चलने वालों को तेज झुकाव पर सड़क पार नहीं करनी चाहिए या एक बंद वाहन के बहुत करीब। तो ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि जब तेज झुकाव है यानी कि एक कोई तीखा मोड़ है तो लंबी दूरी पर आने वाले जो ड्राइवर हैं वो उस अन्य व्यक्ति को नहीं देख सकते। जैसे कि ये कोई सड़क है, ये तीखा मोड़ है और आप यहाँ से क्या कर रहे हैं, रोड को क्रॉस कर रहे हैं, तो जो गाड़ी यहाँ से आ रही है उसको आप नहीं दिखेंगे क्योंकि उसको तो ये यहाँ तक सामने वाली चीज़ दिखेगी। तो इसका मतलब है कि वो दूसरे व्यक्ति को नहीं देख सकता। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, नई कार के लिए वन टाइम टैक्स है, तो मैंने पहले भी आपको बताया है पंद्रह साल के लिए ये रहता है टोटल, ठीक है, पहले भी क्वेश्चन हमने ये डिस्कस किया है। नेक्स्ट है, यदि आप एक संकीर्ण पुल के पास जा रहे हैं और एक और वाहन विपरीत दिशा से पुल में प्रवेश करने वाला, तो आपको क्या करना चाहिए? हाँ, एक कोई पुल है, बिल्कुल कंजस्टेड पुल है, इस तरीके का, इस तरीके का, और आप एक तरफ से आ रहे हैं, दूसरी तरफ से दूसरा वाहन आ रहा है, और आपको क्या करना चाहिए? हेडलाइट को चालू करें और पुल, पुल को पार कर दें। हम हेडलाइट को भी ऑन ऑफ ऑन ऑफ करते हैं ताकि दूसरा व्यक्ति क्या हो जाए, स्लो हो जाए। सेकंड में बोला है जब तक दूसरा वाहन पुल को पार ना कर ले तब तक प्रतीक्षा करें और फिर आगे बढ़ें। हाँ, ऐसा भी हो सकता है कि आप उसका वेट कर लें और जब वो गाड़ी निकल जाए तब आप क्रॉस करें। <clears throat> सी में बोला है गति बढ़ाएं, जितना संभव हो उतना पुल को पार करने का प्रयास करें, मतलब उसको हमें नहीं देखना है, हम अपनी स्पीड पे चलते जाएं और हमने जितना जल्दी हो लिया पुल को क्रॉस कर लिया। और ऑप्शन डी में बोला वापस घर चले जाएं। देखिए ऑप्शन डी तो आपका मैच ही नहीं कर रहा, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। आप हेडलाइट को तो चालू करें, लेकिन पहले ये देखें कि क्या अगर पुल है तो आपको रिवर्स ना जाना पड़े, आप पहले ही ब्रेक कर, ब्रेक लगा लें। तो आपने क्या किया, आपने जब तक दूसरा वाहन पार ना कर ले, क्योंकि वो अंदर आ गया है, प्रवेश करने वाला है, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको वेट करना चाहिए। क्या करना चाहिए, वेट करना चाहिए ताकि पहले वो पुल को पार कर ले, फिर क्या करें आप पुल की दूसरी तरफ जो है वो क्रॉस करें। Option B is the right answer. Next one, उतरते समय पहले आपको क्या करना चाहिए, पहले क्लच या ब्रेक? यह देखिए बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है। पहले हमेशा ब्रेक लगाई जाती है, उसके बाद क्लच लगाई जाती है, तो ये भी मैंने आपको पहले बताया है। ऑप्शन ए आएगा इसका। नेक्स्ट वन, किस स्थिति में अन्य ड्राइवरों को आप पर अपनी हेडलाइट फ्लैश करने की अनुमति होती है? आपने देखा होगा कि कई बार जो अपोजिट साइड से जो गाड़ी आती है, यदि आपके सामने से अगर कोई गाड़ी आ रही है तो वो क्या करते हैं, headlight on off on off करते हैं, फ्लैश लाइट ऑन ऑफ करते हैं। तो वो किस चीज़ के लिए करते हैं, आपको चेतावनी देने के लिए। ऑप्शन ए में तो यही बताया कि आगे खतरा है। सेकंड बताते हैं कि आपको उनकी उपस्थिति से सावधान करने के लिए कि हाँ मैं आ रहा हूँ तो थोड़ा सा धीरे चलिए। यदि आप गति सीमा तोड़ रहे हैं तो आपको चेतावनी देने के लिए, हाँ ये भी हो सकता है, ये बताने के लिए कि वो आपको रास्ता दे रहे हैं। तो देखिए कौन सा आंसर है, आप भी headlight on off on off करते होंगे तो किस चीज़ के लिए करते हैं, वो ये बताते हैं कि यहाँ से मैं आ गया हूँ, आपको उपस्थिति से सावधान करने के लिए। यानी कि जैसे पुल है तो पुल के ऊपर भी हम क्या करते हैं, या फिर कोई एक रोड है जहाँ पे दो गाड़ियाँ आसानी से पास नहीं हो सकती, दोनों की स्पीड काफ़ी ज़्यादा है, तो आप क्या करते हैं ऑन ऑफ, या फिर कई बार जब कोई ओवरटेक करता है तब आप उसको हेडलाइट मारते हैं। किसके लिए बताते हैं कि मैं आ रहा हूँ, तो उस चीज़ से आप क्या रहें, सावधान रहें। ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर होगा इन ऑप्शंस के अनुसार। नेक्स्ट वन, ज़मीनी स्तर से माल वाहन की भार की ऊंचाई सीमा कितनी होनी चाहिए? जो माल वाहन होते हैं जैसे ट्रक हैं तो उनकी ज़मीनी स्तर से माल वाहन पर भार की ऊंचाई सीमा कितनी होनी चाहिए? तीन मीटर, तीन पॉइंट आठ मीटर, पाँच मीटर, कोई सीमा नहीं। तो पहले भी क्वेश्चन हमने डिस्कस किया है। जो जैसे ट्रक होते हैं, ट्रैक्टर हैं, जो कि माल को ढोते हैं, तो उनकी मैक्सिमम ज़मीन से जो हाइट होनी चाहिए तीन पॉइंट आठ मीटर होनी चाहिए। ये भार की अधिकतम इसमें ऊंचाई सीमा जो है बताई गई है तीन पॉइंट आठ मीटर उसकी हो सकती है। नेक्स्ट वन है, देखिए मोटर वाहन अधिनियम 1988 की धारा 112 के अनुसार हमें क्या करना चाहिए? शराब लेने के बाद ड्राइव ना करना चाहिए, यानी नो ड्रिंकिंग नो ड्राइविंग। उसके बाद गति सीमा को पार नहीं करना चाहिए, टैक्स का भुगतान किए बिना सड़क पर वाहन का उपयोग ना करें, या फिर ये सभी। तो 112 के अनुसार क्या बताया गया था? वो ये बताया गया कि आप अपनी लिमिट को, स्पीड लिमिट को क्रॉस ना करें। आपने देखा होगा कई बार सड़कों पर एक स्पीड लिमिट के कुछ वो लगाए जाते हैं, एक पोल लगाए जाते हैं, संकेत लगाए जाते हैं, जैसे लिखा होगा 80 किलोमीटर, मतलब आप यहाँ पे 80 किलोमीटर तक ही जो है वो चलें। तो इस तरीके के हैं 112 के, धारा 112 के अनुसार जो कि मोटर अधिनियम 1988 में आती है, उसमें ये बताया गया कि आपकी जो स्पीड लिमिट है गाड़ी की वो मिनिमम ही होनी चाहिए। नेक्स्ट है, यदि आप बारिश में गाड़ी चला रहे हैं तो आपको दूसरे वाहन से पीछे क्यों नहीं जाना चाहिए? यदि आप गाड़ी चला रहे हैं, बारिश लगी है, तो आपको दूसरे वाहन के पीछे क्यों नहीं जाना चाहिए? इसका क्या रीज़न है? इसकी फोग फ्लैश हो रही है, ये अचानक दिशा बदल सकता है, वाहन को अचानक बंद कर सकता है, वह पलट सकता है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है वह वाहन को अचानक बंद कर सकता है, क्योंकि जब बारिश लगी है तो अगले वाली जो गाड़ी है हमें उतनी प्रॉपर नहीं दिखाई देती, तो हमें उसके हमेशा आगे ही ट्राई करें कि अपने वाहन को आप आगे ही लेके जाएँ, क्योंकि वो कभी भी क्या कर सकता है, उसको अगर मुड़ना है या फिर वो अचानक वाहन को क्या कर सकता है, बंद कर सकता है। क्योंकि ज़्यादा बारिश में ज़्यादातर आपने देखा होगा कि लोग क्या करते हैं, गाड़ी को साइड में लगा के जो है वो बंद कर देते हैं, ठीक है, तो वो कभी भी अचानक जो है उसको बंद कर सकता है। नेक्स्ट वन, स्पीड से चलते वाहन से उतरना क्या है? बस में मान्य है, ऑटो में मान्य है, किसी भी वाहन में मान्य नहीं है, सभी वाहन में मान्य है। तो ये तो नॉर्मल सा क्वेश्चन है कि जब भी हम स्पीड से अगर कोई वाहन चल रहा है तो उससे नहीं उतरना चाहिए, तो किसी भी वाहन में ये मान्य नहीं है। नेक्स्ट वन है, एक सिंबल आपके पास दिया गया है, ये क्या दर्शा रहा है? देखिए स्टार्टिंग से जो रास्ता है वो काफ़ी खुला है, काफ़ी खुला है, लेकिन जैसे ही हम आगे गए ये रास्ता थोड़ा सा क्या हो गया, कंजस्टेड हो गया, ठीक है। जैसे कि अगर इतना बड़ा कोई एक ट्रक जो है यहाँ से जा रहा है तो आगे जाके क्या होगा, ये तो फंस जाएगा, ठीक है, छोटी गाड़ी ही जा सकती है, मतलब आगे क्या है, एक संकीर्ण सड़क है, संकीर्ण सड़क है, या फिर आप बोल सकते हैं कि एक तंग रास्ता है जहाँ से बड़ी गाड़ियों का गुजरना जो है वो थोड़ा सा मुश्किल है। Option B is the right answer. Next one, ये पहले भी संकेत मैंने आपको बताया था। अब जो है एक गाड़ी जो है वो ये चला रहा है ड्राइवर और अपने हाथ को ऊपर और नीचे कर रहा है, अप डाउन अप डाउन की फॉर्म में कर रहा है, तो किस चीज़ का इशारा कर रहा है आपको बताना है। ये इशारा है वाहन को धीमा करने का इशारा, वाहन को धीमा करने का इशारा जो है ये इसका आंसर रहेगा। Option C is the right answer. Next one है, ये चिन्ह जो है वो क्या संकेत आपको देता है?
थ्री पॉइंट फाइव मीटर। इसका मतलब है कि अब देखिए तीन पॉइंट पाँच मीटर ऊपर की तरफ एरो लगा है ऐसे, और एक एरो ऐसे लगा है, ठीक है, ये वाले एरो, ये इसका मतलब है हाइट की बात गई है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो है आपका सॉरी ऑप्शन नंबर सी, तीन पॉइंट पाँच मीटर से अधिक ऊंचाई वाले वाहनों के लिए क्या है, निषेध है, मतलब इससे ज़्यादा हाइट वाले।